नमस्कार दोस्तों, अपने पिछले वीडियो में हमने बताया था child डेवलपमेंट के ऊपर कि कैसे आप अपने बच्चे के इंटेलिजेंस का विकास कर सकते हैं और उसमें हमने जिक्र किया था DIMA टेस्ट का। बहुत से लोगों ने हमसे पूछा कि DIMA टेस्ट होता क्या है, कैसे करवा सकते हैं, कहाँ करवा सकते हैं और इसके फ़ायदे क्या हैं। तो आज इन्हीं चीज़ों के ऊपर हम लेके आए हैं नया वीडियो DIMA टेस्ट के ऊपर। अंत तक बने रहें हमारे साथ, आपको पूरी जानकारी मिलेगी। DIMA टेस्ट की शुरुआत वहाँ होती है जब उन्नीस जब 1890 में डॉक्टर फ्रांसिस गिल्टन ने एक थ्योरी दी थी कि हमारी fingerprints का जो रिलेशन है वो डायरेक्टली हमारे ब्रेन के साथ होता है। उनका कहना था कि माँ के पेट में जब बच्चे के दिमाग का विकास होता है उसी समय fingerprints का भी विकास होता है और दोनों में डायरेक्ट रिलेशंस हैं। फिंगरप्रिंट पैटर्न्स आपके दिमाग को, आपके दिमाग से रिलेटेड हैं और आपके दिमाग की स्थिति के बारे में बताते हैं। आगे चलकर उन्नीस सौ छियासी में डॉक्टर हॉवर्ड गार्डनर ने मल्टीपल इंटेलिजेंस की थ्योरी दी, जिसमें उन्होंने बताया कि एक इंसान में आठ तरह की अलग अलग तरह की इंटेलिजेंसेस होती हैं और इन इंटेलिजेंस के रेशियो पर ही उसकी Personality डिपेंड करती है, उसके फ्यूचर के इंटरेस्ट डिपेंड करते हैं और इसी के बेसिस पे आदमी को आगे अपना करियर चुनना चाहिए। इन्हीं दोनों चीज़ों को लेकर के काफ़ी सारी स्टडीज़ की गई, Genetics में आगे चल के और स्टडीज़ की गई, Embryology में, आपकी Psychology को लेकर और आपके Neuroscience को लेकर, आपके न्यूरोलॉजिकल डेवलपमेंट को लेकर, इन सभी स्टडीज़ को लेकर के डॉक्टर हावर्ड गार्डनर की Multipleintelligence थ्योरी और डॉक्टर गिल्टन की fingerprint and brain relation theory को लेकर के एक टेस्ट बनाया गया जिसे हम DIMA टेस्ट जानते हैं, Dermatoglyphics Multipleintelligence Analysis. दोस्तों, इसमें हम fingerprints, फिंगर्स पे जो इंप्रेशंस जो आपको दिखाई दे रहे हैं, ऐसे इंप्रेशंस को हम स्कैन करते हैं और स्कैन करके इनको हम डालते हैं एक software में और उसके एनालिसिस पे कुछ ऐसे रिजल्ट्स आते हैं जिससे आप अपने बच्चे के करियर के बारे में जान सकते हैं। आप जान सकते हैं कि उसके फ्यूचर के लिए कौन सा करियर सबसे अच्छा रहेगा, उसका इंटरेस्ट किस में अच्छा रहेगा, किसमें वो सबसे ज़्यादा अच्छा कर सकता है और किस तरह की उसकी Personality है, वगैरह वगैरह। दोस्तों, हाथों के इंप्रेशंस को हम software पे डालते हैं और software के एनालिसिस के थ्रू एक रिपोर्ट जनरेट होती है जिससे ये सारी चीज़ें पता लगती हैं। ये software हमें बताता है अलग-अलग चीज़ों के बारे में, जैसे कि कैंडिडेट जिसका टेस्ट किया जा रहा है उसकी Personality कैसी है, उसकी लर्निंग स्टाइल क्या है, वो Visual, Auditory, Kinesthetic और रीड एंड राइट मेथड, कौन से मेथड से वो ज़्यादा अच्छा पढ़ लिख सकता है, समझ सकता है, ज्ञान प्राप्त कर सकता है, उसमें कितने तरह की मल्टीपल इंटेलिजेंसेस का क्या-क्या रेशियो है, किस चीज़, क्या चीज़ उसके अंदर डोमिनेंट है और क्या चीज़ उसके अंदर रिसेसिव है। एंड दोस्तों, DIMA टेस्ट जो है ये Dermatoglyphics Multipleintelligence Analysis, फिर से एक बार बताऊंगा कि fingerprints एनालिसिस है और मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी, इन दोनों चीज़ों को मिलाकर ये एनालिसिस बनाया गया है। ये 100% साइंटिफिक है, 100% साइंटिफिकली प्रूवन है और 99.9% तक की एक्यूरेसी ये देता है। इससे आप जान सकते हैं कि आपकी Personality कैसी है, आपका लर्निंग स्टाइल कैसा है, जो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, एंड आपके अंदर कितने तरह की मल्टीपल इंटेलिजेंसेस हैं और कौन सी इंटेलिजेंस डोमिनेंट है, कौन सी रिसेसिव है, और इसके बेसिस पर करियर भी चूज़ किया जा सकता है। दोस्तों, आज की डेट में बच्चों के ऊपर बहुत प्रेशर होता है और ऐसे में वो बहुत ही ज़्यादा you know like संकुचित होते हैं, बहुत ही ज़्यादा हेजिटेंट होते हैं अपनी बातों को शेयर करने में। और ज़रूरी है कि ऐसा DIMA टेस्ट करा के उनके करियर का एनालिसिस हम करवा सकें, उनको सही करियर में भेज सकें। तो दोस्तों, सोचने वाली क्या बात है, टाइम फॉर एक्शन। आप आगे बढ़िए, आज ही अपने बच्चों का DIMA टेस्ट कराइए और उनके करियर के लिए सही डिसीजन लीजिए। और अगर आप DIMA टेस्ट कराना चाहते हैं तो you can go to learning hubs और दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। दोस्तों, learning hubs is an organisation which is providing complete child development solution. So it is an advice कि आप Learning hubs को एक बार ज़रूर कॉल करें, आपके लिए कुछ ना कुछ वहाँ पे ज़रूर होगा। आज के लिए इतना ही। Thank you very much, have a great day.